आज हम बिल्कुल कम तेल में बनाएंगे पनीर से एक ऐसे नए तरीके का गर्मा गर्म मज़ेदार नाश्ता, जिसे कि ना केवल बच्चे ही खाना पसंद करेंगे बल्कि बड़े लोग भी बड़े शौक से खाएंगे, वो भी मांग मांग करके। और सच मानिए बनाना इतना आसान है ना कि आप भी हैरान हो जाएंगे। और भाई जितना ज़्यादा ये देखने में सुंदर लग रहा है ना, उतना ही खाने में ये टेस्टी है और हेल्दी भी है। भाई हेल्दी तो होगा ही ना, क्योंकि हम पनीर से जो बना रहे हैं। और शायद ही आपने कभी इस तरीके से पनीर का ये नाश्ता बनाया हो, और अगर नहीं बनाया तो भाई देर किस बात की, चलिए फटाफट से शुरू करते हैं ताकि आप भी मेरी इस मजेदार रेसिपी को एंजॉय कर सकें।
नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए जी, आज की मजेदार और लाजवाब रेसिपी शुरू करते हैं।
तो भाई आज जो हम ये Paneer Ki Recipe बना रहे हैं, ये जितनी ज़्यादा खाने में टेस्टी और हेल्दी है, उतना ही इसे बनाना भी है एकदम आसान। आप चाहे तो डेली रूटीन में तो बना ही सकते हैं, उसके अलावा अपने बच्चों के टिफिन में भी बना करके इसे दे सकते हैं। तो भाई मैंने लिया यहाँ पर पनीर और ये है 270 ग्राम। आप चाहे तो 250 ग्राम पनीर या जितना भी आपके पास पनीर हो उतने से ही आप इसे बना सकते हैं। तो भाई पनीर को मैंने अच्छे से धो लिया था और अब मैं इसे कर रही हूँ कद्दूकस। हम कद्दूकस किस लिए कर रहे हैं? ताकि हम इसे अच्छे से कर सके मैश, क्योंकि भाई हमें बाइंडिंग में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से यहाँ पर इसे मैश कर रही हूँ। जो हथेली है ना इसके ऊपरी साइड से, इससे क्या होता है ना अच्छे से ये मैश हो जाएगा। और जैसे हम इसे मैश कर लेंगे, अब हम क्या करेंगे भाई, इसकी बाइंडिंग के लिए इसमें और इसको और भी मज़ेदार बनाने के लिए ऐड करेंगे सूजी। सूजी से ना केवल ये टेस्टी बनेगा, हेल्दी बनेगा, बल्कि बाइंडिंग में भी बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी हमें। तो हम क्या करेंगे, सूजी मैंने ली एक कटोरी, लेकिन हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और उतनी ही सूजी डालेंगे जितना जितना इसमें हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए मैंने सूजी डाली और मैं हाथ से कर रही हूँ मिक्स। तो अगर मुझे लगेगा कि गीला है तो मैं और भी सूजी ऐड करती जाऊंगी। तो देखिए अभी मुझे यहाँ पर पनीर गीला लग रहा है क्योंकि पनीर में होता है पानी, तो इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके ही यहाँ पर जो सूजी है उसे करेंगे ऐड। और अब जैसे कि मुझे लग रहा है कि मैं सारी की सारी सूजी कर दूं ऐड, क्योंकि भाई यहाँ पर पनीर की हमें यानी कि इस जो हम यहाँ पर बना रहे हैं मिक्सचर उसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए जैसे कि एक डो की। तो अब मुझे लग रहा है ये परफेक्ट है, इसमें एक अच्छा डो बनकर हो सकता है तैयार। तो हम इसमें ऐड कर लेंगे बाकी के इंग्रेडिएंट्स, जिसमें कि मैं ले रही हूँ लगभग एक चम्मच जीरा और ये है आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक। इसके अलावा मैं ले रही हूँ आधा चम्मच नमक, और भी मैं कोई चीज़ें इसमें ऐड नहीं करने वाली। आप चाहे तो कोई भी मसाले आप और भी ऐड कर सकते हैं। बस जी फिर से हम क्या करेंगे, अच्छे से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मल लेंगे। फिर डालेंगे एक से दो चम्मच यहाँ पर तेल और फर्स्ट क्लास यहाँ पर एक डो कर लेंगे तैयार, जैसे कि आपको सामने दिखाई दे रहा है। तो ये मैंने इस तरीके का डो तैयार कर लिया, जैसे कि हम आटे को गूंथते हैं ना, सेम उसी तरीके का। और जैसे कि आपने यहाँ पर नोटिस किया होगा कि हमने यहाँ पर बिल्कुल भी पानी यूज नहीं किया। भाई हमें नीड ही नहीं पड़ी, क्योंकि पनीर का जो गीलापन था वो ही काफी था इस सूजी को गूंदने के लिए साथ में पनीर के।
तो देखिए जी, मैंने लिए थोड़ा सा मिक्सचर जितना कि एक रसगुल्ले का होता है, उसे पहले मैंने हाथ में प्रेस किया, फिर दोनों हथेलियों के बीच में गोल गोल घुमाया और फिर एक प्रेस करके उसे शेप दे दी लगभग रसमलाई की, जैसे कि रसमलाई की होती है ना। तो शेप आपको जो पसंद हो, आप चाहे तो रसगुल्ले की शेप भी इसे दे सकते हैं या स्क्वायर शेप भी, जो आपको पसंद हो। तो भाई मैंने सारे के सारे मिक्सचर से यहाँ पर अपने फर्स्ट क्लास जो है नाश्ता कर लिए तैयार, यानी बनाने के लिए। तो अब आ गए हैं हम यहाँ पर गैस की तरफ। तो देखिए यहाँ पर लाइट है बहुत ही अच्छी, तो क्लियर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितना सुंदर लुक है। और भाई जैसे कि यहाँ पर है तेज उजाला, तो साफ पता चल रहा है कि हमने इन्हें पनीर से बनाया है, है ना। तो अभी मैंने रखा है कढ़ाई के ऊपर पानी, और पानी भी होने वाला है गर्म। तो हमने ले लिए इस तरह की एक छलनी, जैसे कि अक्सर हर किसी के घर में होती है। इसे मैंने रिफाइंड तेल से कर लिया ग्रीस। ध्यान रहे पानी उतना रखा रखिएगा जितना कि वो उबलते हुए इस छलनी को टच ना करे। तो भाई अब हम छलनी के ऊपर सारे पीसेस को एक साथ ही रख देंगे, चाहे तो एक के ऊपर एक भी आप रख सकते हैं, जैसे कि मैंने रखा है, क्योंकि भाई ऐसा तो नहीं है ना कि ये कोई गीला घोल है, हमने तो यहाँ पर सॉलिड पीसेस ये बनाए हुए हैं। अगर गीला होता यहाँ पर तो तब तो ये लगता है इसे फूलने के लिए और फैलने के लिए स्पेस चाहिए, तो यहाँ पर ऐसा कोई इशू नहीं है। और जैसे कि ये सॉलिड पीसेस है तो बस यहाँ पर ये उतना ही फूलेंगे भाप से जितना कि इन्हें फूलना चाहिए। और अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को कर देंगे एकदम हाई और ढक करके इसे नेक्स्ट पाँच से छह मिनट तक हाई फ्लेम में कुक होने देंगे। तो चलिए जी इसे ढक करके रख देते हैं हाई फ्लेम में कुक होने के लिए नेक्स्ट पाँच से छह मिनट के लिए, इतना ही काफी है। और अब यहाँ पर ठीक छह मिनट हो चुके हैं इन्हें कुक होते हुए, और ये देखिए वाओ कितने अच्छे तरीके से ये फूल भी चुके हैं। तो चलिए जी गैस को कर लेंगे बंद और दो से तीन मिनट का इसे रेस्ट करने देंगे। और ठंडा होने के लगभग तीन मिनट बाद मैंने इस प्लेट में इन सारे पीसेस को निकाल लिया है और लुक देखिए कितनी मजेदार लग रही है। आप चाहे तो इन्हें टमाटो सॉस और चटनी के साथ इसी तरीके से भी खा सकते हैं, या चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और अगर दोनों ही चीजें नहीं करनी तो मेरी तरह भी आप यहाँ पर इसे और भी मजेदार बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर पैन में मैंने सिर्फ दो से तीन चम्मच रखा है तेल, और सबसे पहले कड़ी पत्ते मेरे पास थे तो मैं उन्हें कर रही हूँ फ्राई। आपको जैसे कंफर्टेबल लगे आप उसी तरीके से इन्हें फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि भाई हमने करना है लास्ट में इन कड़ी पत्तों से इस मजेदार नाश्ते को गार्निश। और अब जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैंने लगभग आधे जो पीसेस हैं नाश्ते के उन्हें रख लिया है पैन में और बिल्कुल भी और तेल ऐड नहीं किया। जो तेल था ना बस उसी में हम इन्हें यहाँ पर फ्राई करेंगे, बिल्कुल यानी शैलो फ्राई, ज्यादा तेल की जरूरत ही नहीं है भाई। और फ्लेम को रखेंगे मीडियम और अलट पलट करके इन्हें कर लेंगे गोल्डन ब्राउन, जैसे कि आपको सामने दिखाई दे रहा है। है ना एकदम मजेदार सिंपल सी रेसिपी। और अब हम जैसे कि ये हो चुके हैं तैयार तो इन्हें निकाल लेंगे और सेम तरीके से जो बाकी के आधे बचे हुए हैं उन्हें भी सिर्फ दो चम्मच तेल में हम मीडियम फ्लेम में अलट पलट करके कर लेंगे गोल्डन ब्राउन।
बहुत ही मज़ेदार, हेल्दी और इजी रेसिपी है। शायद ही आपने कभी इस तरीके से ये Paneer Ki Recipe बना करके खाई होगी। भाई मेरी बेटी जो है ना, जब उसको रॉ पनीर दिया जाए या पनीर की सब्जी ना, तो वो खाना पसंद नहीं करती, आनाकानी करती है। लेकिन भाई हम माएँ कौन सा कम होती है, हम भी कोई ना कोई तरीका तो ढूंढ ही लेती है ना अपने बच्चों को हेल्दी फूड खिलाने का। तो भी आपने देखा होगा कि मैंने सारे के सारे जो पीसेज हैं इन्हें फ्राई कर लिया था, तो एक साथ मैंने पैन में फिर से इन्हें रख दिया है और फ्लेम एकदम लो। और मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक पहले ही ऐड किया हुआ है। और यह है किचन किंग मसाले, आप जो मर्जी ऐड करना चाहे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग वो ऐड कर सकते हैं। और भाई फ्लेम को रखेंगे अब हम एकदम लो, और लो फ्लेम में अलट पलट हम करते रहेंगे इन्हें, ताकि फटाफट से ये जो हमने मसाला ऐड किया उसे भी कर ले एब्जॉर्ब, क्योंकि भाई ये गर्म है तो गर्म चीजें तो मसाले को एकदम एब्जॉर्ब कर लेती है ना। तो बस जी यहाँ पर जैसे कि हमारा पनीर का गर्मा गर्म मजेदार नाश्ता हो गया तैयार, तो हमने गैस को कर लिया बंद। और अब मैं यहाँ पर गार्निश कर रही हूँ इन्हें कड़ी पत्तों से। और जैसे कि हमने कड़ी पत्तों को किया हुआ था फ्राई, तो उनका टेस्ट हो जाता है और भी ज़्यादा मज़ेदार और इजीली हो जाते हैं क्रश। और ये देखिए, वाह लुक देखिए इनकी, लग रही है ना एकदम मज़ेदार, है ना, एकदम नई तरीके की सिंपल सी रेसिपी जो कि ना केवल खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है बल्कि हेल्दी भी है। और बनाना कितना आसान ये तो आपने देख ही लिया होगा, है ना। तो चलिए मैं इसमें से आपको एक तोड़ के दिखा रही हूँ। और ये देखिए जी, वाह लग रहा है ना एकदम मजेदार। और भाई जब हम खाएंगे इस मजेदार गर्मा गर्म पनीर के नाश्ते को हरी चटनी और टमाटो सॉस के साथ, तो आएगा ना कितना मजा। तो भाई हमसे तो रुका नहीं जा रहा, तो हम तो लगे हैं इसे खाने। और अगर आपको भी खाना है तो जल्दी से जाइए किचन में और झटपट से कर लीजिए इस नाश्ते को तैयार। हम्म, बहुत ही मजेदार नाश्ता बना है भाई। तो चलिए जी, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये वीडियो जिसमें कि हमने पनीर से बनाए एकदम मजेदार, लाजवाब, टेस्टी और हेल्दी नए तरीके का नाश्ता आपको जरूर पसंद आया होगा। और अगर आपको आया है मेरा ये वीडियो पसंद तो प्लीज़ मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, ताकि भाई मैं और भी नए तरीके के मज़ेदार, हेल्दी और टेस्टी videos आपके लिए ला सकूं। तो चलिए जी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.